अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटिस्ट वीडियो के बारे में आप टेट जानें सक्रियता का संकेत अब किसान हक के लिए सपा करेगी कुछ बड़ा किसानों के अंदोलन पर लगातार सियासी पारा हाई हो रहा है जादतर प्रदेशों में विपक्ष और गैर बीजेपी सरकार केंदर की मोदी सरकार के खिलाफ दिखाई दी रही है जिसमें उतर प्रदेश के मुखे विपक्षी दल सपा का नाम भी शामिल है सपा की तरफ से जहां केंदर सरकार पर आरोप तो लगाए भी जा रहे हैं वहीं जम कर निशाना भी साधा जा रहा है अब मामले पर सपा संरक्षक मुलाइम सिंग यादब सक्रिय दिख रहे हैं और बेटे अखिलेश यादब से मुलाकात कर उन्हें एहम सुझाओ दिये हैं ऐसे पार्टी के विश्वत सूत्रों से जानकारी मिली हैं सूत्रों की माने तो किसानों के उपर हो रहे अत्याचारों को लेकर नेता जी मुलाइम सिंग यादब काफी खफा हैं और इसी को लेकर उन्हें अखिलेश यादब से मुलाकात की और एहम सुझाओ दिये किसान हक के लिए सड़क पर उतरने की बात कही जिस पर अखिलेश यादब ने भी सहमती दे दी हैं और किसान यात्राएं उसी का एक हिस्सा हैं नेता जी मुलाइम सिंग यादब ने केंदर सरकार के रवये पर नराजगी जाहिर की और अखिलेश यादब से कहा ये वक्त सड़क पर उतरने का है और सत्ताधारियों को विपक्ष की ताकत का एहसास कराने का है अब सचे किसान हितैसी होने का सबूत देने का वक्त आ गया है और इस मौके को हाथ से न जाने दिया जाए सपा की तरब से किये जा रहे है संगर्श को लेकर नेता जी ने अखिलेश यादब का जहां होसला बढ़ाया वहीं ये भी कहा कि ऐसी कोई जे नहीं जहां अखिलेश यादब को कैट दिया जा सके ये मौका धरना देने का है धरने से काम न चले तो फिर आंदोलन करने का है लेकिन किसान के हक के लिए पीछे हटना मुनासिब नहीं है हर हाल में किसानों के हग को दिलवाना है और सपा को इसके लिए जी तोड मेहनत करनी ही चाहिए वहीं अखलेश यादब की भी इस सुझाओ पर सहमती मिली है जिसके बाद सियासी हलचल तेज दिख रही है और एक तरफ नेताजी के सुझाओ पर अखलेश यादब सक्रिय हैं तो वहीं दूसरी तरफ सत्ताधारी बीजेपी के नेता मामले पर सपा को पूस रही है बीजेपी नेताओं का कहना है कि अंतिमसा से गिन रही सपा का कुछ भला होने वाला नहीं है किसानों के नाम पर सियासत चमकाने का जो गुरु मंत्र अखलेश यादब को मुरायम सिंग यादब ने दिया है वो किसी काम का नहीं है क्योंकि सपा पर कोई भरोसा नहीं करता वहीं बीजेपी नेताओं के इस आरोप पर सपा नेताओं ने भी पलटवार किया कि भरोसा कौन करता है और किस पर करता है वो आने वाले वक्त में जनता जवाद देगी लेकिन फिलहाल हमारी प्रात्मिक्ता है कि किसानों के हक को उन्हें दिलवाया जाए और जो लोग किसानों के हक को अपनी वपाती समझ रहे हैं उनको उनकी असली जगह दिखाई जाए अब देखना ये है कि नेदा जी के सुझाओ पर अखली श्यादब क्या एक्शन लेते हैं और ये एक्शन कितना कारगर साबित होता है बिरो रिपोर्ट मीडिया हल चल